गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet 76 विषय विज्ञान कक्षा नौ, हमारी डेट 22 जनवरी के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस worksheet में। हम जो पढ़ रहे थे हमारा पाठ हम हम बीमार क्यों पढ़ते हैं, उसी के अंदर आज हमें पढ़ना है रोग फैलने के साधन। ये तो हमने पढ़ लिया कि जो रोग है उसके बारे में हमने जान लिया, लेकिन उस जो ये संक्रामक रोग है ये फैलते कैसे हैं उसके बारे में आज जानेंगे। तो हम जानते हैं कि रोग संक्रामक एवं असंक्रामक होते हैं ना, जो फैलते हैं एक दूसरे से और असंक्रामक जो एक दूसरे से नहीं फैलते, ठीक है। बहुत से ऐसे सूक्ष्म जीव हैं जो संक्रामक रोगों के कारक हैं, वह एक रोगी से स्वस्थ व्यक्ति तक विभिन्न तरीकों से फैलते हैं। अब ये रोग कैसे फैलते हैं एक दूसरे से? सूक्ष्म जीव होते हैं छोटे छोटे जो इनको फैलाते हैं। ये किसकी तरह, किसके उसमें फैलाते हैं, कैसे फैलते हैं? ये जो सूक्ष्म जीव होते हैं जिन्हें हम रोगाणु कहते हैं, जिनकी वजह से बीमारी होती है, ये विभिन्न साधन जैसे वायु, भोजन, जल द्वारा एक स्वस्थ व्यक्ति तक पहुंचते हैं। इनके संचरण का तरीका इनके फैलने की गति तथा क्षेत्र पर भी निर्धारित है। किस तरीके से संचरण करते हैं, किस तरह से फैलते हैं ये ये उसकी गति पर भी, ये रोग कितना फैल रहा है और उसका क्षेत्र भी, उस पर भी ये निर्भर करता है, ठीक है। अब देखो, संक्रामक संचारी रोगों के फैलने के साधन किस किस से ये फैलता है, तो संक्रामक रोग विभिन्न साधनों, तरीकों, माध्यमों से एक रोगी से स्वस्थ व्यक्ति तक पहुंचता है। जो बीमार व्यक्ति उससे स्वस्थ व्यक्ति में ये पहुंचता है। किसके थ्रू? या तो संक्रमित वायु हो, संक-, वायु मैंने यहाँ पे सिर्फ वायु नहीं लिखा है, संक्रमित वायु लिखा है। क्यों? क्योंकि वो वायु अब संक्रमित हो चुकी है, दूषित हो चुकी है। क्योंकि मान लीजिए आपने कोई छींका है या खांसी है तो उसके कारण जो रोग कारक है, सूक्ष्म जीव है, वो हवा में फैल गए। अब हवा साफ तो नहीं रही, तो अब वो संक्रमित वायु हो चुकी है, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ संक्रमित वायु लिखा है। तो वायु में फैलकर स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में चले जाते हैं। तो इस तरीके से हवा में जाएंगे, आपने जैसे छींक आई है आपको, तो वो जो कीटाणु है वो हवा में गए, और फिर कोई सांस ले रहा है तो हवा में, वो हवा की वजह से उसने सांस लिया, ऑक्सीजन ली अंदर, तो उसके बाद उस उन्हीं में छोटे छोटे जो कण हैं, कीटाणु हैं, वो इसके अंदर चले जाएंगे, है ना। तो इससे कौन से कौन सी बीमारियां हैं इस तरीके से जो फैलती है वायु से, वो है निमोनिया, सर्दी जुकाम, क्षय रोग, जो टीबी होती है ना वो होता है क्षय रोग। फिर दूसरा है जल और भोजन द्वारा, जो आप अगर आपका जो रोगाणु है वो हमारे शंकर, जो हमारा शरीर है उसमें संक्रमित जल व भोजन द्वारा भी प्रवेश करते हैं। गंदा पानी या गंदा खाना हम खा रहे हैं तो उसकी वजह से भी रोगाणु हमारे शरीर के अंदर जाते हैं, जिसकी वजह से हमें हैजा, पेचिश, ये सारी चीज़ें, ये बीमारियाँ हो जाती हैं। फिर संक्रमित डॉक्टरी उपकरणों द्वारा, मान लीजिए आपने हॉस्पिटल वगैरह में देखा होगा तो इस्तेमाल की गई सुई वगैरह है, दस्ताने हैं या थर्मामीटर है, इन सब का अगर हम प्रयोग करें, मान लीजिए किसी संक्रमित आदमी का आपका तापमान चेक किया है थर्मामीटर से और वही फिर हम उसी से बिना साफ करे हमने किया है तो भी हमें हो सकता है, ठीक है। तो जो जो भी डॉक्टर ने उपकरण है उनका भी हमें जो साफ सुथरे या नए हैं उनका इस्तेमाल करना चाहिए। फिर है रोगवाहक द्वारा, रोगवाहक मैंने आपको कल बताया था क्या होते हैं, जिसकी वजह से जो बीमारी को फैलाते हैं, ठीक है, जैसे कुत्ता, बिल्ली, बंदर आदि हैं, ये सब एक व्यक्ति को काटते हैं और उन्हें रोगग्रस्त कर देते हैं। जैसे रेबीज़ है, मलेरिया है, डेंगू आदि होता है, ये क्या होता है मच्छर से, कुत्ते से।
उसके बाद है लैंगिक संपर्क द्वारा। लैंगिक संपर्क से जैसे सिफिलिस है, एड्स आदि का रोग है, ये कैसे होता है? ये एक स्वस्थ व्यक्ति में लैंगिक संपर्क के आने से होता है, ठीक है। जैसे यह और अन्य कारणों से भी हो सकता है। उसके बाद है संक्रमित व्यक्ति द्वारा इस्तेमाल की गई वस्तु का स्वस्थ व्यक्ति द्वारा उपयोग। किसी व्यक्ति को कोई बीमार है, उसी की वस्तु कोई दूसरा स्वस्थ व्यक्ति यूज़ कर रहा है तो भी हो जाता है, ठीक है। इसलिए अपना खाना, कपड़े वगैरह में अलग रखने चाहिए। इसके उदाहरण है जैसे त्वचा रोग, स्कैबीज, ये सारे रोग इसकी वजह से होते हैं। अब देखो एक छोटा सा टॉपिक है हमारा एड्स का। एड्स के बारे में बताया हुआ है। सबसे पहले एड्स की फुल फॉर्म क्या होती है? एड्स जो होता है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? ये होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। इसका मतलब क्या होता है? देखो एक्वायर्ड मतलब किसी भी चीज़ को लेना, ठीक है। इम्यूनो होता है इम्यूनिटी से, जो हमारी क्षमता होती है बीमारियों से लड़ने की। डेफिशिएंसी मतलब कमी, मतलब इम्यूनिटी की कमी हो अगर हमने ले ली है, एक्वायर हो गई है हमारी बॉडी में, शरीर में, उस सिंड्रोम को हम बोलते हैं एड्स, ठीक है। सिंड्रोम क्या होता है? कुछ भी हमारी जो बॉडी, हमारा शरीर है, वो अच्छे से उसकी फंक्शनिंग है, उसका अच्छे से काम नहीं हो पा रहा है, तो वो क्या है, सिंड्रोम हो जाएगा। अब देखो कारक क्या है इसके, किस वजह से ये होता है? तो ये होता है एक वायरस होता है रेट्रोवायरस, एच आई वी, ठीक है, उसकी वजह से ये होता है। एच आई वी की फुल फॉर्म क्या होती है? ह्यूमन डेफिशिएंसी इम्यूनो वायरस। जो आदमियों के अंदर, ह्यूमंस मतलब जो हम होते हैं इंसान, ह्यूमंस के अंदर जो इम्यूनो डेफिशिएंसी, इम्यूनिटी जो क्षमता होती है बीमारियों से लड़ने की, उसकी बहुत कमी हो जाती है, तो ये उसके लिए जो वायरस होता है वो होता है रेट्रोवायरस, ठीक है। संचरण का कारण किस तरीके से ये फैलता है? देखो लैंगिक संपर्क, एक दूसरे के लैंगिक संपर्क में आने की वजह से रक्त संक्रमण, संक्रमित इंजेक्शन ब्लेड के प्रयोग से संक्रमित, माँ से उसके गर्भ में बच्चे को। देखो क्या होता है, मान लीजिए आपने ब्लेड चलाया, ठीक है, आपने दा, दाढ़ी बना रहे हो, तो उससे क्या होगा, आपने ब्लेड चलाया, उस पर आपके फेस से थोड़ा बहुत कट लग जाता है, तो उस पर खून का खून लग सकता है, और वही उसी ब्लेड से अगर किसी दूसरे ने बनाई है तो वो खून क्या होगा, आपस में कभी भी मिलना नहीं चाहिए अगर एड्स है तो किसी को, और वो मिलते ही क्या हो जाता है, एड्स हो जाता है। इसलिए जो इंजेक्शन वगैरह जो डॉक्टर यूज़ करते हैं वो भी अलग करनी चाहिए, जो ब्लेड है वो भी। और अगर मान लीजिए माता को जिसके पेट में बच्चा है वो भी, उसको अगर एड्स है तो उसके गर्भ में जो बच्चा है उसको भी हो जाता है, ठीक है। इस तरीके से ये फैलता है। अब इसको कंट्रोल करने में निवारण क्या है इसका, कैसे इसको हल कर सकते हैं, कैसे इससे बच सकते हैं? तो देखो संक्रमित रक्त कभी नहीं चढ़ाना चाहिए किसी को बीमारी हो तो, इसलिए हमें पहले ब्लड की जो जांच है, रक्त की जो जांच है वो करनी चाहिए। रक्त की स्थानांतरण से पहले उसकी एच आई वी जांच अवश्य करनी चाहिए। उसके बाद एक व्यक्ति के प्रयोग के बाद सुई को नष्ट कर दिया जाए। मान लीजिए जो सुई है, एक ही सुई हमें एक या दो व्यक्ति को, मतलब दो से ज़्यादा को नहीं, एक ही इंसान को, जैसे सिरिंज होता है, जो इंजेक्शन जो डॉक्टर लगाता है वो एक ही इंसान को लगा के उसको फेंक देना चाहिए, ठीक है, उसको नष्ट कर देना चाहिए, वो नहीं लगानी चाहिए किसी और को। फिर है दाढ़ी बनाने के लिए नए ब्लेड का प्रयोग करना चाहिए। मैंने अभी जैसे आपको बताया कि कट लगा है, उसमें आपका जो खून है और वही फिर कोई और प्रयोग कर लेता है तो उससे भी ये सब बीमारियाँ फैलती हैं। अब आते हैं हमारे प्रश्न उत्तर पे। चार प्रश्न आज हमें दिए गए हैं, तो एक एक करके इनको हल करते हैं। पहला प्रश्न है, रोगों के, संचारी रोगों के फैलने के विभिन्न साधन क्या हैं? तो लिखोगे आप, संचारी रोगों के फैलने के विभिन्न साधन हैं संक्रमित वायु द्वारा, ठीक है, जल और भोजन द्वारा, और संक्रमित डॉक्टरी उपकरणों द्वारा, रोगवाहक द्वारा, लैंगिक संपर्क द्वारा और संक्रमित व्यक्ति द्वारा इस्तेमाल की गई वस्तुओं का स्वस्थ व्यक्ति द्वारा उपयोग, ठीक है। तो ये सारे क्या हो जाएंगे हमारे, ये हो गया हमारा पहला प्रश्न, ठीक है। ये छह के छह आपको लिखने हैं, जल, वायु, डॉक्टरी उपकरण, रोग वाहक, लैंगिक संपर्क, इन सबसे ये फैलता है, ठीक है। संचारी रोग के ये है साधन। उसके बाद चलते हैं हमारे प्रश्न नंबर दो पे। प्रश्न दो है, वायु, जल तथा रोगवाहकों द्वारा फैलने वाले रोगों के दो दो उदाहरण दीजिए। तो देखो कैसे फैलते हैं, वायु से कौन से फैलते हैं, निमोनिया, सर्दी जुकाम वगैरह, ठीक है। जल से फैलते हैं हैजा, पेचिश आदि। और जो रोगवाहक होते हैं जैसे रेबीज है, मलेरिया है, ये इनसे होती है, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्रश्न नंबर दो। फिर हम चलते हैं हमारे प्रश्न नंबर तीन पे। प्रश्न नंबर तीन है, ये मैंने यहाँ पे दो से ज़्यादा उदाहरण दिए, तो आप इनको दो दो भी लिख सकते हो, ठीक है। दो दो ही देने, लेकिन एक तो एक्स्ट्रा ही याद करना चाहिए, बाई चांस आपके माइंड से स्किप हो जाए, ठीक है, एक आप भूल जाओ। फिर चलते हैं प्रश्न नंबर तीन पे। प्रश्न तीन है, एड्स का पूरा नाम बताइए। तो एड्स का पूरा नाम क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, ठीक है। एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम ये क्या होता है, मैंने आपको बताया है कि एक्वायर्ड मतलब लेना, इम्यूनो मतलब जो हमारी बीमारी से लड़ने की क्षमता होती है, डेफिशिएंसी मतलब कमी, और सिंड्रोम जो बीमारियों में होती है, ठीक है। ये हो गया प्रश्न नंबर तीन। उसके बाद चलते हैं लास्ट जो क्वेश्चन आज हमारी worksheet का, एड्स से बचने के विभिन्न तरीके बताने हैं। तो कैसे बच सकते हैं एड्स से बचने के विभिन्न तरीके? सबसे पहले संक्रमित रक्त कभी नहीं चढ़ाना चाहिए, ठीक है। दूसरा, एक व्यक्ति के प्रयोग के बाद सुई को नष्ट कर दिया जाए। और तीसरा, दाढ़ी बनाने के लिए नए ब्लेड का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर हम मान लीजिए किसी को एड्स है और वही रक्त खून हमने चढ़वा लिया है तो हमें एड्स हमें भी हो जाएगा। और एक व्यक्ति जो इंजेक्शन एड्स वाले बंदे को लगाए और वही हमें उसी सिरिंज से, उसी सुई से हमें लगाए तो भी हमें एड्स होगा। और दाढ़ी बनाते वक्त जो कट लग जाता है तो खून लग जाता है और खून के मिलने से ही ये फैलता है, ठीक है। इसीलिए हमें जो ब्लेड है उसका नए ब्लेड का इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गई आपके जो चारों प्रश्न आज आपकी worksheet में दिए गए थे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है आपको पूरी worksheet में तो कमेंट्स में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thank you and have a great day.